जय हिंद दोस्तों, मैं गगनदीप आप सभी का स्वागत करता हूं proud group of NCC YouTube channel पर। और अगर आप NCC A, B या C certificate का एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो से आपके एग्जाम में बहुत से क्वेश्चन एज it is आने वाले हैं। और ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये जो क्वेश्चंस प्रिपेयर किए गए हैं ये NCC के ए, बी और C certificate exam में जो पिछले सालों के question paper हैं उनको सोल्व किया गया है और उन पे बेस्ड ये क्वेश्चन तैयार किए गए हैं, इसलिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हैं तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन जैसे कि कंपास क्या होते हैं, उसके पार्ट्स, उसके टाइप्स, इसके अलावा बियरिंग क्या होती है, बियरिंग कितने प्रकार की होती है, फॉरवर्ड बियरिंग को बैकवर्ड बियरिंग में कैसे कन्वर्ट करते हैं, खुद की स्थिति यानी कि ओन पोजीशन कैसे निकालते हैं, टाइप्स ऑफ ग्राउंड कौन कौन से होते हैं, सर्विस प्रोटेक्टर क्या होता है, ये जितने भी क्वेश्चन हैं मैप रीडिंग से रिलेटेड या फिर सर्विस प्रोटेक्टर, कंपास, इन सभी टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है ना, वो सारे के सारे आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे है कि सर्विस प्रोटेक्टर के क्या-क्या उपयोग होते हैं। आपको पता है सर्विस प्रोटेक्टर एक स्केल के तरह की चीज होती है जिसका हम प्रयोग करते हैं NCC में। तो उसके क्या-क्या उपयोग होते हैं, क्या प्रयोग करते हैं। पहली बात तो दूरी मापने के लिए, मैप के ऊपर अगर हमको दूरी मापनी है तो उसके लिए एक स्केल चाहिएगा, वो स्केल हमारे पास क्या होता है, सर्विस प्रोटेक्टर होता है। समांतर रेखाएं खींचने के लिए जब हम ओन पोजीशन फाइंड आउट करते हैं तो हमको लाइनें खींचनी होती हैं, तो उसके लिए हम सर्विस प्रोटेक्टर का प्रयोग करते हैं। ग्रिड निर्देशांक यानी कि कोऑर्डिनेट ज्ञात करने के लिए और ग्रिड बियरिंग ज्ञात करने के लिए। बियरिंग क्या होती है इसे भी हम समझेंगे आने वाले क्वेश्चंस में, इसी वीडियो में हम इस बात को समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि उत्तर दिशा ज्ञात करने की विधियां लिखो। तो उत्तर दिशा ज्ञात करने से पहले क्या आपको पता है कि उत्तर कितने प्रकार के होते हैं, और अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताएं और उनके नाम भी लिखें। तो उत्तर दिशा अगर हमको ज्ञात करनी है तो बहुत सारे तरीके हैं अगर हमको नॉर्थ फाइंड आउट करना है तो। सबसे पहला तो ध्रुव तारा, हमको पता है कि ध्रुव तारा उत्तर दिशा में ही होता है हमेशा। सूर्योदय से सूरज हमेशा पूर्व से उगता है, पूर्व का पता लग गया तो उत्तर का लग जाएगा। सूर्यास्त से पश्चिम में छिपता है हमेशा सूरज, तो पश्चिम का पता लग गया तो हमको उत्तर का पता लग जाएगा। मंदिर द्वारा, मंदिर का जो फेस होता है वो हमेशा पूर्व की तरफ होता है, तो हमको उत्तर दिशा का पता लग जाएगा। इसी तरीके से जो मस्जिद और कब्रिस्तान होते हैं वे भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में होते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के कंपास का प्रयोग करके, कंपास तो दिखाता ही हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन को है, उसकी जो सुई होती है, उसकी जो नीडल होती है, तो इस तरीके से हम उत्तर दिशा का पता लगा सकते हैं। अगर आपको इसके अलावा और भी तरीके पता हैं जिनसे हम नॉर्थ फाइंड आउट कर सकते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि प्रिज्मेटिक कंपास के भागों के हिस्सों के नाम लिखो। अब ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 10 मार्क्स का भी आ सकता है और आ क्या सकता है, ये आएगा ही आएगा, इसके पूरे पूरे चांस है आपके एग्जाम में आने के। तो प्रिज्मेटिक जो कंपास होता है जिसको हम नॉर्मली यूज करते हैं NCC में, उसके जो 10 पार्ट्स के नाम है, एक तो टंग हो गया, टंग नोच हो गया, Glass window, ring, thumb ring, thumb ring जिसके अंदर हम अंगूठा डालते हैं जब हम कंपास को पकड़ते हैं। डायल जिसके अंदर रीडिंग लिखी होती है ना कंपास के अंदर, उसको हम डायल बोलते हैं उसका। हिंज कब्जा जिससे वो ढक्कन जो होता है वो अटैच होता है, कंपास का जो ढक्कन होता है वो अटैच होता है, उसको हम कब्जा बोलते हैं या हिंज बोलते हैं। क्लैंपिंग स्क्रू, जो स्क्रू होता है कंपास के अंदर उसको हम क्लैंपिंग स्क्रू बोलते हैं। लिड हो गया। हेयर लाइन आपने देखा होगा कंपास के बीचों बीच एक लाइन होती है, उसे हेयर लाइन बोला जाता है। और क्योंकि ये प्रिज्मेटिक कंपास है तो प्रिज्म भी इसका क्या हो गया, एक पार्ट हो गया। इसके अलावा अगर आप और अच्छे से आकृति को देखते हुए यानी कि चित्र को देखते हुए अगर आप समझना चाहते हैं कि प्रिज्मेटिक कंपास के कौन कौन से दस भाग हैं या दस से भी ज़्यादा कौन कौन से भाग हैं, तो एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसमें मैंने डायग्राम के थ्रू बड़े ही अच्छे से समझाया है कि कंपास के कौन कौन से पार्ट हैं और आपको वो अच्छे से याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कि उत्तर कितने प्रकार के होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट लेकिन वेरी इजी क्वेश्चन, सभी को पता है कि उत्तर तीन प्रकार के होते हैं। एक ट्रू नॉर्थ होता है, एक मैग्नेटिक नॉर्थ होता है और एक ग्रिड नॉर्थ होता है। हिंदी में बोले तो वास्तविक उत्तर यानी कि ट्रू नॉर्थ, चुंबकीय उत्तर यानी कि मैग्नेटिक नॉर्थ और ग्रिड उत्तर यानी कि ग्रिड नॉर्थ। हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे है कि प्रिज्मेटिक कंपास का पूरा नाम क्या है। तो प्रिज्मेटिक कंपास का पूरा नाम है liquid prismatic compass mark three alpha A. ये हमारा प्रिज्मेटिक कंपास का पूरा नाम है। वेरी वेरी IMPORTANT क्वेश्चन है ये। अब यहां से क्वेश्चन बनता है कि जो कंपास होता है वो कितने तरह के होते हैं। तो कंपास दो तरह के होते हैं, एक लिक्विड कंपास होता है, एक ड्राई कंपास होता है। एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि NCC में हम जो कंपास यूज करते हैं वो कौन सा कंपास होता है, तो वो लिक्विड कंपास होता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। वो इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो क्वेश्चंस आपको दिखाई दे रहे हैं इनके क्विज बना के आपकी हेल्प करने के लिए, ताकि आप NCC के एग्जाम के अंदर बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएं, तो उसके लिए एक Telegram ग्रुप बनाया गया है जिसके अंदर NCC के क्विज रेगुलर डलते रहते हैं, जो ज्वाइन आप उनसे पूछ भी सकते हैं। उसका जो लिंक है आपके डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां पे आपको सारा का सारा जो मटेरियल है वो आपको वहां पे मिल जाएगा और क्विज जो है वो आपको मिलते रहेंगे, वहां से जाके आप उसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि सर्विस प्रोटेक्टर की लंबाई और चौड़ाई बताइए। तो सर्विस प्रोटेक्टर की जो लंबाई होती है वो छह इंच होती है और चौड़ाई जो होती है वो दो इंच होती है। तो लंबाई गुणा चौड़ाई यानी कि छह गुणा में दो इंच का सर्विस प्रोटेक्टर हमारा होता है। नेक्स्ट वेरी IMPORTANT क्वेश्चन के कंपास की सुई हमेशा किस दिशा को दर्शाती है। हमने ऊपर ही डिस्कस किया इस बात को कि कंपास हमेशा नॉर्थ डायरेक्शन को दर्शाता है। अब एक IMPORTANT बात कि ये Whatsapp नंबर दिया गया तो इस पे प्लीज प्लीज कॉल मत कीजिएगा, सिर्फ Whatsapp ही कीजिएगा। अगर आपको NCC की पीडीएफ से रिलेटेड, NCC से रिलेटेड कोई भी क्वेरी करनी है तो आप यहाँ पे Whatsapp कर सकते हैं, आपको जवाब दे दिया जाएगा जैसे ही टाइम लगता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि कंपास से अधिकतम कितने डिग्री तक मापा जा सकता है। तो कंपास राउंड फिगर में होता है, मतलब गोल होता है, और एक पूरा जो सर्कल होता है वो कितने डिग्री का होता है, 360 डिग्री का होता है। तो कंपास से भी हम कितना नाप सक-, सकते हैं, 360 डिग्री तक नाप सकते हैं। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो गया।
एक छोटी सी बात और, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट बात है कि आप सोच के देखो, एक बात होती है, हमारे जो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आते हैं और हम पढ़ते कहाँ से, हम NCC हैंडबुक से पढ़ते हैं। NCC हैंडबुक में बहुत सारे क्वेश्चन दिए होते हैं, हालांकि जो क्वेश्चन होते हैं वो NCC हैंडबुक से ही आते हैं एग्जाम में, लेकिन बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एग्जाम में नहीं आते लेकिन NCC हैंडबुक में दिए होते हैं, तो हमको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है तब जाके हम एग्जाम के अंदर अच्छा स्कोर कर पाते हैं। लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही मिल जाएं और वो इकट्ठे मिल जाएं, जैसे कि फुल फॉर्म आती है NCC के अंदर, जैसे कि इंपॉर्टेंट डेज पूछे जाते हैं, NCC के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आते हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं, सही गलत आते हैं, फिल इन दी ब्लैंक्स आते हैं, ये सारे के सारे अगर आपको इकट्ठे मिल जाएं एक ही पीडीएफ में और वे सारे के सारे प्रीवियस ईयर जो पेपर हैं उन पे बेस्ड हों, उनको सोल्व करके बनाए गए हों, तो बहुत ही अच्छा होगा आपकी तैयारी के लिए। आप कम टाइम के अंदर बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और अगर आप चाहते हैं उस पीडीएफ को खरीदना, तो ये जितनी भी चीज़ें हैं ना जो अभी मैंने बताई हैं, ये जितनी भी फुल फॉर्म है, इंपॉर्टेंट डेज हैं, प्रीवियस ईयर पेपर्स के जितने भी क्वेश्चंस हैं, short answer type, long answer type, fill in the blanks, और ये जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं, ये सभी के सभी क्वेश्चन एक पीडीएफ के अंदर कंबाइन किए गए हैं। और अगर आप उस पीडीएफ को खरीदना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहां से जाके आप उस पीडीएफ को खरीद सकते हैं। और किसी को अगर लिंक से खरीदने में दिक्कत आ रही है तो वो Whatsapp नंबर पर भी मैसेज कर सकता है, वहां से भी हम पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे, तो ताकि आपकी तैयारी अच्छी हो सके, आपको बहुत ही कम पढ़ना पड़े और आप बहुत ही अच्छा स्कोर कर पाएं। तो ये पीडीएफ आप बिल्कुल खरीद सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि कंपास के क्या-क्या उपयोग होते हैं। देखो कंपास जो होता है, सबसे पहला तो उत्तर दिशा का पता लगाने के लिए, क्योंकि कंपास जो होता है वो नॉर्थ डायरेक्शन को इंडिकेट करता है। फिर दूसरा आपको पता होगा कि जब हमारा प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है ना, उसके अंदर हमको कहते हैं कि मैप सेट करना। मैप सेट करने के लिए हमको कंपास की जरूरत पड़ती है। हमको किसी एक डायरेक्शन के अंदर मार्च करना है तो हमको कंपास की जरूरत पड़ेगी, नेविगेशन के लिए हमको कंपास की जरूरत पड़ेगी। तो ये सारे के सारे उपयोग हैं। अगर आपको इससे ज़्यादा उपयोग पता है कंपास के क्या-क्या उपयोग हम कर सकते हैं, तो वो आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे मानचित्र यानी कि मैप कहते किसे हैं। मैप क्या होता है भाई, एक तरीके से ना जो स्थलाकृति होती है यानी कि स्थल के ऊपर आकृति होती है, उनका एक रिप्रेजेंटेशन होता है एक पेज के ऊपर या कागज के टुकड़े के ऊपर। देखो जो नॉर्मल ग्राउंड है उसमें मान लो एक मंदिर से मस्जिद की दूरी एक किलोमीटर है, तो अब हमको वो दर्शानी है, तो एक किलोमीटर लंबा तो हम कागज ले नहीं सकते। तो हम क्या करते हैं कि हम एक किलोमीटर को दो सेंटीमीटर के बराबर मान लेते हैं, और जब हम कागज के ऊपर मंदिर से मस्जिद की दूरी दो सेंटीमीटर दिखाते हैं तो हमको पता लग जाता है क्योंकि हमने दो सेंटीमीटर इज इक्वल टू एक किलोमीटर माना था, इसलिए उन दोनों के बीच की दूरी एक किलोमीटर है। अगर बीच की दूरी चार सेंटीमीटर हो जाएगी तो वहां पे एक गुणा दो हो जाएगा, यानी कि दो किलोमीटर हो जाएगी। आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो वही किसी क्षेत्र के स्थानों को नदियों, नालों इत्यादि को जब चिन्हों या बिंदुओं के द्वारा किसी कागज या कपड़े के टुकड़े पर दर्शाया जाता है तो उसे मानचित्र कहा जाता है। बिल्कुल ही आसान सी चीज है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दर्रा किसे कहते हैं। दो पहाड़ियों के बीच से गुजरने वाले मार्ग को दर्रा कहते हैं। कोई भी दो पहाड़ी है उनके बीच से कोई रास्ता गुजर रहा है तो उसे हम दर्रा बोल देते हैं। पठार किसे कहते हैं? पठार क्या होता है कि धरातल के आसपास भू सतह से ऊपर उठे समतल मैदान को पठार कहा जाता है। देखो पहाड़ नॉर्मली क्या होता है, उसकी एक चोटी होती है, और जब मान लो एक तरीके से पहाड़ की हम चोटी उड़ा दें और एक ऐसा पूरे का पूरा ग्राउंड बन जाए, ठीक है, तो उसको हम पठार बोल देते हैं। लेकिन वो ग्राउंड लेवल से ऊपर होता है, ऊंची जगह पर होता है, लेकिन एक पूरे का पूरा मैदान होता है, तो उसे पठार बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घाटी किसे कहते हैं, यानी कि वैली किसे कहते हैं। अब नदियों के प्रवाह के कारण बना मैदान जो कि पहाड़ों से घिरा हुआ होता है, रास्ता होगा तो उसको क्या बोला जाएगा, रास्ता जब हमारा होता है कहां पर, दर्रा बोला जाएगा, ठीक है। पहाड़ियों के बीच में अगर कोई रास्ता बना हुआ है तो उसे क्या बोला जाएगा, दर्रा बोला जाएगा। लेकिन अगर नदियों के कारण कोई मैदान बन गया तो उसे क्या बोला जाएगा, घाटी बोला जाएगा। ये बात आपकी क्लियर हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि टीला किसे कहते हैं। अब टीला किसे कहेंगे? टीला ना बस एक तरीके से मिट्टी का जो पहाड़ हो गया या मलबे का जो पहाड़ की तरह की आकृति होती है ना, वो वास्तव में पहाड़ नहीं होता है, लेकिन पहाड़ की तरह की जो आकृति होती है मिट्टी के ढेर से बनी है या मलबे के ढेर से बनी है, तो उसे हम क्या बोल देते हैं, टीला बोल देते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि स्केल किसे कहते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आपको इनडायरेक्टली बता भी दिया है। देखो स्केल किसे कहते हैं, इसको समझने के लिए मान लो कोई मैप रीडिंग कर रहा है या मैप के ऊपर किसी भी जगह की वो दूरी पता लगा रहा है, तो उसको दूरी पता लगाने से पहले ये पता होना चाहिए कि उस मैप का स्केल क्या है। स्केल मतलब दो सेंटीमीटर इज इक्वल टू एक किलोमीटर। तो उसको पता है कि मैप के ऊपर अगर ए पॉइंट से लेके बी पॉइंट की दूरी पांच सेंटीमीटर दे रखी है, पांच नहीं, अगर हम नॉर्मल एग्जांपल के लिए छह सेंटीमीटर ले लेते हैं, तो हमको पता है कि दो सेंटीमीटर एक किलोमीटर के बराबर है, तो छह सेंटीमीटर कितने गुणा हो गया, तीन गुणा, तो उधर भी एक काम तीन गुणा कर देंगे, यानी कि अगर छह सेंटीमीटर है तो इसका मतलब तीन किलोमीटर दूरी के ऊपर है वो दो पॉइंट। तो इसको हम क्या बोलेंगे, स्केल बोलेंगे। अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं दोबारा से बता देता हूं। अब कोई भी दो पॉइंट है उनके बीच में मैप के ऊपर दूरी अगर दो सेंटीमीटर है ना, तो वास्तव में उन दोनों पॉइंट के बीच की दूरी एक किलोमीटर होगी। अगर मैप के ऊपर चार सेंटीमीटर है तो वास्तव में दो किलोमीटर होगी, मैप के ऊपर छह सेंटीमीटर है तो वास्तव में तीन किलोमीटर होगी। तो इसको हम बोलते हैं मैप का स्केल क्या है, क्या डिसाइड कर रखा है, तो वो जो अनुपात होता है ना उसे ही हम उसका स्केल बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि मैप रीडिंग में इस्तेमाल होने वाले सामग्री का नाम लिखो। अब मैप रीडिंग हमको करनी है तो मैप की तो जरूरत होएगी होएगी, फिर स्केल की जरूरत होएगी, नहीं तो हमको पता कैसे लगेगा कितने सेंटीमीटर पे चीजें हैं। फिर सर्विस प्रोटेक्टर की जरूरत होगी, सर्विस प्रोटेक्टर से तो हम नापेंगे और स्केल हमको पता होना चाहिए कि कितने से, जो अभी हमने डिस्कस किया कि स्केल होता क्या है, कि कितने का रेशियो हमने ले रखा है, अनुपात ले रखा है, और कंपास की जरूरत पड़ेगी एग्जैक्ट डायरेक्शन के लिए और मैप को सेट करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि कंटूर किसे कहते हैं।
देखो, समुद्र तल से समान ऊंचाई को वाले बिंदुओं को मिलाने वाली जो रेखाएं होती है ना, उन्हें हम कंटूर लाइंस बोलते हैं। जो सी लेवल होती है, सी लेवल से बराबर हाइट के जो भी पॉइंट होते हैं उनको जो मिलाने वाली रेखा होती है उसे क्या बोला जाता है भाई, कंटूर बोला जाता है। वेरी वेरी IMPORTANT क्वेश्चन, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि मैग्नेटिक वेरिएशन यानी कि चुंबकीय उत्तरांतर को परिभाषित करें। चुंबकीय उत्तरांतर क्या होता है? मैग्नेटिक वेरिएशन, नाम से ही पता चल रहा है कि कितना वेरिएशन हुआ मैग्नेटिक में। तो ट्रू नॉर्थ यानी कि वास्तविक उत्तर और चुंबकीय उत्तर, क्योंकि इसके नाम में मैग्नेटिक है तो इसका मतलब मैग्नेटिक उत्तर तो आएगा ही आएगा। और दूसरा कौन से वाला, ट्रू नॉर्थ यानी कि वास्तविक उत्तर और चुंबकीय उत्तर के बीच में जो कोण बनता है ना, उसी को हम चुंबकीय उत्तरांतर बोलते हैं, यानी कि मैग्नेटिक वेरिएशन बोलते हैं। या दूसरे तरीके से जो मैग्नेटिक नॉर्थ और ट्रू नॉर्थ होता है उनका जो अंतर होता है उसको हम मैग्नेटिक वेरिएशन बोल देते हैं। वेरी IMPORTANT क्वेश्चन, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि बियरिंग कितने प्रकार की होती है। उसको पढ़ने से पहले हम इससे नीचे वाला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि बियरिंग होती क्या है। बियरिंग होती क्या है? मान लो कोई भी पॉइंट है, मैं यहाँ पे खड़ा हूं, सामने मेरे को पेड़ दिखाई दे रहा है, मैं मेरे पॉइंट से लेके सामने वाले पेड़ तक एक लाइन खींच ली, मान लो इमेजिनरी लाइन ही खींच ली मैंने, एक लाइन मान ली, एक एक तो वो वाली लाइन और एक नॉर्थ डायरेक्शन होती है मेरे पॉइंट से लेके नॉर्थ डायरेक्शन, तो ये दो लाइनें होगी। अब दो लाइनें मिलेंगी मेरे ऊपर आके तो वहां पे कोण बनेगा। जब भी दो लाइनें मिलेंगी तो वो कहीं पे काटेंगी, काटेंगी तो कोण बनेगा, तो वो कोण जो बनता है उसी को हम बियरिंग बोल देते हैं। अब बियरिंग जो होती है वो कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, एक फॉरवर्ड बियरिंग होती है और एक बैकवर्ड बियरिंग होती है। अब फॉरवर्ड बियरिंग का क्या मतलब हुआ कि जो बियरिंग यानी कि दो पॉइंटों को मिलाने वाली लाइन और नॉर्थ के बीच में जो कोण बन रहा है, अगर हम क्लॉकवाइज यानी कि घड़ी की दिशा में वो एंगल बनाते हैं, मैं आपको दिखाता हूं, अगर घड़ी की दिशा में वो एंगल हम बनाते हैं तो इसका मतलब वो फॉरवर्ड है, फॉरवर्ड मतलब आगे की तरफ, अगर घड़ी की दिशा में हम जा रहे हैं तो वो फॉरवर्ड हो गया। और अगर घड़ी से उल्टी दिशा में, यहाँ पे आप देखो ध्यान से, जो पहले वाला एग्जाम्पल है वो फॉरवर्ड बियरिंग का, घड़ा घड़ी कैसे चलती है ऐसे जैसे ये फॉरवर्ड बियरिंग में चल रही है, तो ये वाला जो एंगल हो गया पहले वाली आकृति के अंदर, ये फॉरवर्ड बियरिंग हो गया उत्तर के बीच में और दो पॉइंट्स को मिलाने वाली रेखा के बीच में। और अगर ये जो है एंगल हम नाप रहे हैं ये हमारा उल्टी डायरेक्शन में है, यानी कि हम एंटी क्लॉकवाइज उसको ले रहे हैं, घड़ी की उल्टी दिशा में ले रहे हैं, तो उसको हम बैकवर्ड बियरिंग बोल देंगे। बस बड़ा सिंपल सा ये आंसर है, आपको मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। Very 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 important question आपके एग्जाम में आता है, फॉरवर्ड बियरिंग से बैकवर्ड बियरिंग कैसे निकालते हैं? भाई सीधी सी बात है, कुछ नहीं करना, आपको 180 डिग्री लिखना है, या तो उसको जोड़ना है या उसको घटाना है। जब भी आपको कहा जाए, कोई भी कोण आपको दे दें और बोल दें कि इसकी बैकवर्ड बियरिंग निकालो, तो आपको पहले तो 180 डिग्री लिख देना है। अब चाहे उसे 180 डिग्री को जोड़ना है या घटाना है। अब हमको कैसे पता लगेगा कि उसे जोड़ना है या घटाना है? देखो, अगर जो एंगल हमको दिया गया है वो 180 डिग्री से ज्यादा तो है, तो हम क्या करेंगे, 180 डिग्री घटा देंगे, और अगर वो दिया गया एंगल 180 डिग्री से कम है तो हम 180 डिग्री जोड़ देंगे। बस बड़ा ही सिंपल सा है। देखो जैसे यहाँ पे 200 डिग्री दिया, अब 200 डिग्री आप बताओ 180 से ज्यादा है या कम है? ज्यादा है। ज्यादा है तो हम इसमें से 180 घटा देंगे, 20 डिग्री बैकवर्ड बियरिंग आ गई हमारी। दूसरे नंबर पे 70 डिग्री दिया, 70 डिग्री 180 से ज्यादा है या कम है? कम है। कम है तो हम इसमें 180 जोड़ देंगे, 250 डिग्री आ गया। इसी तरीके से आप 22 ये 220 डिग्री का निकाल लेना और 50 डिग्री का निकाल लेना। समझ में आपको आ गया। अब चाहे वे कुछ भी दें, अगर बड़ा है तो 180 घटा दो, अगर छोटा है तो 180 जोड़ दो, आपकी फॉरवर्ड बियरिंग से बैक बियरिंग निकल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि मैप के क्या क्या उपयोग होते हैं वो बताने हैं भाई हमको। देखो जमीन पर खुद की स्थिति का पता लगाना है, यानी कि ओन पोजीशन फाइंड आउट करनी है, दूसरे किसी स्थान को ढूंढना है, खुद के स्थान से किसी स्थान की दूरी का पता लगाना है, खुद के स्थान से कौन सी जो दूसरा कोई स्थान है वो कौन सी डायरेक्शन में है, कौन सी दिशा में है, वो पता लगाना है, युद्ध के समय पे हमें मूवमेंट करना है। बहुत सारे उपयोग होते हैं मैप के, अगर आपको भी कोई पता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ग्रिड लाइनें क्या होती हैं। आप अगर मैप को देखेंगे ना ध्यान से तो मैप के अंदर अंदर ना बहुत सारी लाइनें खींची होती हैं, कुछ हॉरिजॉन्टल होती हैं, कुछ वर्टिकल होती है। मतलब हिंदी में हम बोलें तो कुछ खड़ी लाइनें होती हैं, कुछ पड़ी लाइनें होती हैं। तो वे जो लाइनें होती हैं उन्हीं को हम ग्रिड लाइनें कहते हैं, और वे लाइनें होती हैं पूरे के पूरे जो मैप होता है उसको डिवाइड कर देती हैं, तो उसी को हम ग्रिड लाइन बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नक्शे पर ग्रिड उत्तर से ग्रिड बियरिंग मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है। तो नक्शे पे अगर ग्रिड बियरिंग हमको फाइंड आउट करनी है तो उसका प्रयोग सर्विस प्रोटेक्टर का प्रयोग किया जाता है। तो हमने पहले भी किया था कि सर्विस प्रोटेक्टर का प्रयोग क्या होता है, ग्रिड बियरिंग नापने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये है कि जमीन कितने प्रकार की होती है, वे उनके नाम लिखो। देखो जमीन जो होती है वो हम ग्राउंड को बोलते हैं, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ ग्राउंड यहाँ पे हमको बताने हैं। एक तो होगी हमारी समतल भूमि, दूसरी होगी हमारी टूटी फूटी भूमि, तीसरी होगी हमारी दबी हुई भूमि जिसको हम डेड ग्राउंड बोलते हैं। नेक्स्ट हमारी ऊंची भूमि जिसको हम हाई ग्राउंड बोलते हैं, नीची भूमि जिसको हम लो ग्राउंड बोलते हैं, और ढाल वाली भूमि जिसको हम स्लोप ग्राउंड बोलते हैं, स्लोप वाला ग्राउंड बोलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं कि जमीन कितने प्रकार की होती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि मानचित्र की कमियां लिखो। अब मानचित्र की कमी, मानचित्र के फायदे होते हैं तो उसकी कमियां भी होती हैं कुछ, और सबसे बड़ी कमी तो यही होती है मानचित्र की कि मानचित्र अप टू डेट नहीं होता। अगर मैं आपको सिंपल लैंग्वेज के अंदर समझाता हूँ, अभी कोई मानचित्र हमने बना लिया, कोई बिल्डिंग उसके अंदर हमने दिखा रखी है, दस दिन के बाद में मान लो वो बिल्डिंग टूट जाती है या उस बिल्डिंग को वहां से हटा दिया जाता है, एक महीने बाद हम जाते हैं तो वो बिल्डिंग हमको वहां पे नहीं मिलेगी, लेकिन मानचित्र के हिसाब से वो बिल्डिंग अभी भी वहीं पे है। तो मानचित्र क्या होता है, अप टू डेट नहीं होता, वो अभी तक की यानी कि आज तक की सूचना दिखाना मानचित्र के ऊपर संभव नहीं होता। ये सबसे इंपॉर्टेंट कमी होती है मानचित्र की। दूसरा कि बहुत सारे स्थान है, मान लो अब मानचित्र की एक लिमिटेशन है क्योंकि वो छोटा सा कागज या कपड़े का टुकड़ा होता है और स्थान बहुत सारे हमको दिखाने हैं, तो सभी के सभी स्थान दिखाने संभव नहीं होते। कुछ इंपॉर्टेंट जो स्थान है वो हम मानचित्र पर दिखा सकते हैं, लेकिन अगर हम चाहें कि हर एक स्थान हर एक स्थान हम मानचित्र पर दिखाएं तो वो थोड़ा सा संभव नहीं है। दूसरा, बहुत ही कम डिस्टेंस है दो पॉइंट्स के बीच में। अब मान लो जब हम एक किलोमीटर की जो दूरी है उसको दो सेंटीमीटर से दिखा रहे हैं, कोई मंदिर है और मस्जिद है उसके बीच में सिर्फ एक किलोमीटर की दूरी है, उसको हम दो सेंटीमीटर से दिखा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ। अगर उनके बीच में दूरी बिल्कुल मान लो कि सौ मीटर की दूरी है तो उसको कितने बिल्कुल ही कम सेंटीमीटर, वो तो नापा भी नहीं जाएगा, तो फिर उसके लिए एग्जैक्ट हमको दूरी पता लगाना मुश्किल हो जाएगा। तो एक ये उसकी कमी है। दूसरी बात, कोई नदी नाला है वो मानचित्र के हिसाब से मान लो पूर्व दिशा की तरफ बह रहा है, लेकिन अब बाढ़ आ गई है या कोई और कारण हो गया, उसके कारण उस नदी नाले की डायरेक्शन चेंज हो गई है, अब वो पूर्व की बजाय उत्तर दिशा में बहने लग गया, लेकिन मानचित्र तो हमको यही बताएगा ना कि वो अभी भी पूर्व दिशा में ही बह रहा है। तो ये वाली कुछ मानचित्र की कमियां होती हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। अगेन ये वीडियो आपको थोड़ी लंबी लग सकती है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट बहुत है आपके एग्जाम के लिए। और अगर आप और भी इजी इस चीज़ को करना चाहते हैं तो अगेन वही ऑप्शन है कि आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, दिए गए लिंक से बाई कर सकते हैं, और फिर आपका जब भी एग्जाम हो आपको बस कुछ नहीं करना, मोबाइल के अंदर इसको रिवाइज करना है। वीडियो में आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी बिल्कुल, क्योंकि मैं पूरी तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ बिल्कुल ईजी तरीके से आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, और जैसे ही आप इनको पढ़ेंगे आपकी ये चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी, आपको ये अच्छे से वैसे की वैसे चीज़ें याद आ जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि कंपास की जो डायल होती है वो किस धातु की बनी होती है, तो या, या तो वो सीप की बनी होती है या अभ्रक की बनी होती है। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं सही गलत के। आपको पता है कि हमारे एग्जाम के अंदर सही गलत के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। पहली बात तो हमारे जो मैप होता है वो कौन इशू करता है, सरकारी जो मैप होते हैं वो कौन इशू करता है, तो सर्वे ऑफ इंडिया नाम की ऑर्गेनाइजेशन है वो इशू करती है। तो सर्वे ऑफ इंडिया जो सारे के सारे मैप करती है वो टोपोग्राफिक मैप होते हैं। टोपोग्राफिक मतलब स्थलाकृतिक मैप होते हैं। ये बात बिल्कुल सही है, मुझे जहां तक पता है जो मैंने सर्च किया ये बात बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि ग्रिड रेफरेंस में हमेशा सम संख्या होती है। ये भी बात बिल्कुल ठीक है कि जो ग्रिड रेफरेंस जब हम देखते हैं तो उसमें जो नंबर होते हैं वो इवन नंबर होते हैं, ओड नंबर नहीं होते। ठीक है, बियरिंग हमेशा घड़ी की उल्टी दिशा में मापी जाती है, ये गलत है भाई, क्योंकि बियरिंग दोनों प्रकार से हम माप सकते हैं। घड़ी की दिशा में मापेंगे तो फॉरवर्ड बियरिंग हो जाएगी, उल्टी दिशा में मापेंगे तो हम बैकवर्ड बियरिंग हो जाएगी। सिर्फ हमेशा घड़ी की उल्टी दिशा में ही मापी जाए ये कोई जरूरी नहीं है, तो ये गलत है। दूसरा, ग्रिड उत्तर और मैग्नेटिक उत्तर के बीच के फर्क को मैग्नेटिक वेरिएशन कहते हैं। ये गलत है भाई, जो मैग्नेटिक वेरिएशन होता है ना वो ग्रिड उत्तर और मैग्नेटिक उत्तर के बीच का डिफरेंस नहीं होता, बल्कि ट्रू नॉर्थ यानी कि जो वास्तविक उत्तर और मैग्नेटिक उत्तर यानी कि ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का जो डिफरेंस होता है ना उसको हम मैग्नेटिक वेरिएशन कहते हैं। तो ये क्वेश्चन गलत है, लेकिन थोड़ा ट्रिकी है, आपको बड़ा ही ध्यान रखना है इस बात के लिए। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि कंटूर लाइंस का पास पास होना व दूर दूर होना क्या दर्शाता है। कंटूर लाइंस आपको पता लग गया, मैंने अभी अभी आपको बताया था कि जो समुद्र तल होता है, समुद्र की जो ऊंचाई होती है, समुद्र तल की ऊंचाई, उससे जो सेम हाइट के पॉइंट होते हैं ना, सेम ऊंचाई के जो पॉइंट होते हैं, उनको जो मिलाने वाली रेखा होती है उनको हम कंटूर बोलते हैं। और अगर आप देखें कि कंटूर ना आगे जाके पास पास आ रही हैं तो इसका मतलब है कि आगे ढलान ज्यादा है। अगर कंटूर लाइन दूर दूर जा रही है तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि ढलान कम है। और अगर कंटूर लाइन बिल्कुल पैरेलल चल रही है, यानी कि ना तो वो पास आ रही है और ना ही वो दूर जा रही है, तो इसका मतलब मैदान कैसा है, समतल है। समझ में आ गई है ये बात? ये आपके फिल इन द ब्लैंक्स में वन लाइनर क्वेश्चन में इन तीनों में से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपने देखा होगा कि जो मैप होता है, मैप के अंदर कुछ खड़ी हुई लाइनें होती हैं, कुछ पड़ी हुई लाइनें होती हैं, जब जिन्हें हम ग्रिड लाइन बोलते हैं, ठीक है, जो उसको एक, एक तरीके से स्क्वायर के अंदर डिवाइड करती हैं, जो पूरे का पूरा मैप होता है। तो उनको ना, उनमें से एक को ईस्टिंग लाइन बोला जाता है और दूसरे को नॉर्दिंग लाइन बोला जाता है। तो कौन से वाले को ईस्टिंग बोला जाता है और कौन से वाले को नॉर्दिंग लाइन बोला जाता है? तो जो खड़ी हुई रेखाएं होती हैं, यानी कि जो नॉर्थ की तरफ जा रही हैं, ठीक है, उनको तो ईस्टिंग लाइन बोला जाता है। और जो पड़ी हुई रेखाएं होती हैं, यानी कि जो ईस्ट की तरफ जा रही हैं, साइड में मैंने इसीलिए डायरेक्शन भी बनाई है, तो जो ईस्ट की तरफ जा रही हैं उनको हम नॉर्दिंग लाइन बोलते हैं। और वैसे अगर देखा जाए तो जो पूर्व दिशा में जा रही हैं, पूर्व दिशा की साइड राइट वाली साइड, तो उनको हम नॉर्दिंग लाइन बोलेंगे। और जो दक्षिण से उत्तर दिशा में जा रही हैं, यानी कि ऊपर की तरफ जा रही हैं, उनको हम ईस्टिंग लाइन बोलते हैं। वेरी IMPORTANT क्वेश्चन, आपको ध्यान रखना है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि जमीन के ऑब्जेक्ट्स को मैप पर देखने के तरीके बताएं। अब कोई भी जमीन पे ऑब्जेक्ट है, मान लो कोई सामने जाके कोई बिल्डिंग है, उसको हमको मैप पे देखना है तो कैसे देख सकते हैं? एक तो इंटरसेक्शन मेथड होता है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे अभी थोड़ी देर में। फिर कंपास की बियरिंग फाइंड आउट करके, दिशा विधि का प्रयोग करके, या फिर कंपास का प्रयोग करके। तो ये बहुत सारे तरीके होते हैं जिनसे हम जमीन पे कोई ऑब्जेक्ट है उसको मैप के ऊपर देख सकते हैं। अगर आपको इसके अलावा कोई और तरीका पता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए, आप बिल्कुल बताइए। आपको ये वीडियो कैसी लग रही है ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि how to find own position. Own position कैसे निकालते हैं, खुद की स्थिति कैसे निकालते हैं। सभी को ये क्वेश्चन आता नहीं है, मुश्किल क्वेश्चन माना जाता है, लेकिन आपको बड़े ही आसानी से समझ में आ जाएगा और आप इसको बड़े ही इजीली कराएंगे अगर आपके एग्जाम में ही आता है तो, जो कि चांसेस हैं आपके एग्जाम में आने के। खुद की स्थिति पता लगाना कि हम इस टाइम पे कहां पे खड़े हैं, ये स्थिति पता लगानी है अगर हमको, या फिर कोई दुश्मन कहीं पे छिपा हुआ है उसकी स्थिति हमको पता लगानी है। तो इस तरीके से एग्जैक्ट अगर हमको पॉइंट पता लगाना है तो कैसे निकालेंगे? देखो इसके लिए उस एक मेथड हम यूज करते हैं जिसको हम इंटरसेक्शन मेथड बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है कि हम कोई भी तीन पॉइंट ले लेते हैं या दो पॉइंट ले लो, तीन से और अच्छा हो जाता है, नहीं तो दो पॉइंट भी अगर आप ले लो जो हमारे पास हो, थोड़ी सी दूरी पर हो, और उनके बारे में हमको पूरी इंफॉर्मेशन हो कि वे किस डायरेक्शन में और कितनी दूरी पर है, और वो मैप के ऊपर भी हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि हम कोई भी अपना एक बार के लिए कोई भी पॉइंट ले लेंगे जो हमने कह दिया कि ये हमारी खुद की स्थिति, ये हमारी ओन पोजीशन।
अब उस पॉइंट से लेके जो हमारा ए पॉइंट है जो हमको पता है जिसके बारे में, वहां तक एक लाइन खींच लो मैप के ऊपर, ठीक है। अब बी पॉइंट जो हमने पता है जिसके बारे में, वहां तक एक लाइन खींच लो और फिर सी पॉइंट तक एक लाइन खींच लो। आप जब देखेंगे ध्यान से और जब इनको स्केल से यानी कि सर्विस प्रोटेक्टर से आप इन्हें मिलाएंगे तो ये तीनों की तीनों लाइनें एक जगह पे कट करेंगी, और जहां पे ये तीनों की तीनों लाइनें कट करेंगी ना, वही क्या होगा, वही हमारी ऑन पोजीशन होगी। लेकिन इससे पहले हमको मैप को सेट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैप आपको सेट करना है, ये बात आपको बड़े ही अच्छे से ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से हम ऑन पोजीशन निकाल सकते हैं। ये वाली बात भी अगर आप लिखाएंगे तो आपको पूरे के पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। या तो आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाए कि इंटरसेक्शन मेथड होता क्या है, ठीक है, इंटरसेक्शन विधि क्या होती है, या ऐसे पूछ लिया जाए कि ऑन पोजीशन कैसे निकालते हैं, तो भी यही जवाब आएगा। या फिर यह क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि ऑन पोजीशन निकालने के लिए किस मेथड का प्रयोग किया जाता है, तो इंटरसेक्शन मेथड आ जाएगा उसका करेक्ट आंसर। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है कि मैप को सेट करने की विधि बताओ। अब मैप को सेट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, अगर हम मैप सेट नहीं करेंगे तो हमको गलत डायरेक्शन का पता लग जाएगा। तो मैप डायरेक्शन सबसे पहले तो मैप खोलो, ठीक है, मैप को सेट करना है तो सबसे पहले तो मैप खोलो। अब क्या करो, कंपास को खोल लो और उसके ऊपर रख दो। अब मैप के अंदर जो अक्षांश और देशांतर यानी कि जो खड़ी हुई लाइनें और पड़ी हुई लाइनें होती हैं, ठीक है, उनके ऊपर मैप का जो कंपास की टंग नोच होती है और थंब रिंग होती है, उनके अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो बीच में एक लाइन होती है, कट लगा होता है, तो उस कट के हिसाब से उनको सेट कर दो, ठीक है। और अब अब धीरे धीरे करके वो कंपास हिले ना, मैप को घुमाओ और मैप को घुमा के ऐसे करो कि जो मैप का एरो मार्क होता है यानी कि जो मैप की तीर का निशान होता है, वो कंपास का जो तीर का निशान होता है वो 360 डिग्री में आ जाए। बस जैसे ही ये चीज हो जाएंगी, अब आपका मैप सेट हो गया। तो आई होप ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन कराए जो सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं, और अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं, पीडीएफ खरीदना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप प्राउड ग्रुप ऑफ NCC को इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, Telegram पे, Whatsapp पे सभी जगह पर फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिलती रहे। इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए proud group of NCC YouTube channel के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.